Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं प्रियंका एंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं कुछ kitchen cleaning tips जो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, मेरी सबसे फर्स्ट टिप ये है कि अगर आप अपनी किचन को क्लीन रखना चाहते हैं तो आप अपने किचन के एंट्रेंस पे एक मैट ज़रूर रखें, ताकि जो भी बाहर से आने वाला कूड़ा या कबाड़ा है वो मैट पर ही जाए और इससे आपका फ्लोर जो है वो क्लीन रहे। एंड दूसरा जो मैट है वो आप हमेशा अपनी sink के नीचे रखें। इससे क्या होता है कि जब भी आप डिश वॉश करती हैं तो जितना भी एक्स्ट्रा पानी नीचे गिरता है वो मैट पर ही गिरेगा और मैट उसको अब्जॉर्ब कर लेगा और आपका फ्लोर हमेशा क्लीन रहेगा। सो गाइज, मेरी नेक्स्ट टिप है कि हम किचन की क्लीनिंग तो कर लेते हैं बट माइक्रोवेव की क्लीनिंग करना अक्सर भूल जाते हैं। फिर वही जो उसमें जर्म्स लग जाते हैं वो भाप के साथ फिर हमारे खाने में गर्म होते हैं। सो इसकी क्लीनिंग के लिए आपको क्या करना है, एक कांच का बाउल लेना है या माइक्रोसेफ एक बाउल में आपको थोड़ा सा विनेगर लेना है एंड उसको आपको गर्म करना है माइक्रोवेव में मिनिमम 1 मिनट। अगर आपका बहुत ज़्यादा गंदा है माइक्रोवेव तो 2 मिनट्स भी आप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे 1 मिनट का टाइम रखा है। सो इससे क्या होगा कि विनेगर की जितनी भी भाप है वो पूरे माइक्रोवेव पे चारों तरफ लग जाएगी और आप देख सकते हैं विनेगर बिल्कुल गर्म हो चुका है और इसकी पूरी भाप जो है माइक्रोवेव के चारों तरफ फैल गई है। अब आप इसकी प्लेट को सेपरेट कर लीजिए और डिशवॉश कर लीजिए एंड इसकी नीचे की ट्रे वगैरह सभी को निकाल कर आप इसे माइक्रोफाइबर क्लोथ से अच्छे से क्लीन कर लीजिए। आप देख सकते हैं कि मैं इस क्लोथ से oven को चारों तरफ से अच्छे से क्लीन कर रही हूँ इस विनेगर की भाप से। तो ये सारे जो जर्म्स हैं अब कुछ भी नहीं रहेंगे और अच्छे से हमारा जो oven है वो क्लीन हो जाएगा। इसका डोर वगैरह भी और चारों तरफ से, बाहर से, अंदर से, हर जगह से मैंने क्लीन कर लिया है और खाने वगैरह के जो छींटे पड़ जाते हैं वो भी नहीं रहेंगे अब। एंड आप देख सकते हैं oven अंदर से बिल्कुल चमक रहा है, बहुत ज़्यादा क्लीन हो गया है। उसके बाद जो इसकी ट्रे वगैरह, प्लेट वगैरह है वो वापस से हम इसको सेट कर लेंगे और अब हमारा oven जो है बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो गया है। सो नेक्स्ट स्टेप है फ्रेंड्स कि जब भी आप खाना बनाएं, लंच बनाएं, ब्रेकफास्ट बनाएं, डिनर बनाएं तो अपनी जो ये गैस है उसको अच्छे से क्लीन कर लीजिए। सो मैं मोस्ट ऑफ the time क्या करती हूँ कि जो डिश वॉश है उसी से दिन में एक बार ज़रूर अपने गैस को क्लीन करती हूँ। उससे क्या होता है कि जो खाने के पार्टिकल्स वगैरह है वो अच्छे से निकल जाते हैं और आपका गैस बिल्कुल चमक जाता है, बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। एंड आप देख सकते हैं कि मैंने बर्नर के अंदर एंड गैस के चारों तरफ अच्छे से डिश वॉश से क्लीन कर रही हूँ और उसकी वॉल को भी अच्छे से, पीछे जो वॉल है उसको अच्छे से क्लीन कर लीजिए क्योंकि उस पर भी कई बार खाने के छींटे पड़ जाते हैं। तो हमें ध्यान रखना है कि हम वॉल को कभी भी अवॉइड ना करें।
और नीचे का जो फ्लोर होता है गैस के नीचे का, किचन का काउंटर टॉप, उसे भी पूरा डिश वॉश लगा के उसे अच्छे से क्लीन कर लीजिए। इससे आपका गैस जो है बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। उसके बाद मैं इसे गीले कपड़े से अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, पोंछ लेती हूँ, क्योंकि एक टाइम इसे अच्छे से डिश वॉश से क्लीन करना तो बनता है, क्योंकि अगर हम इसे बार बार पानी से या फिर हल्के कपड़े से क्लीन करते हैं तो वो अच्छे से क्लीन नहीं होता है। तो आप दिन में एक बार ज़रूर कोशिश करिए कि अपनी जो गैस है उसे डिश वॉश से ज़रूर एक बार क्लीन करिए। उसके बाद आप देख सकते हैं कि गैस बिल्कुल कितनी क्लीन हो चुकी है एंड काउंटर टॉप बिल्कुल क्लीन हो चुका है, पीछे की वॉल भी बिल्कुल क्लीन हो गई है। तो गाइस नेक्स्ट टिप ये है कि जो भी हमारे फूड प्रोसेसर होते हैं या फिर मिक्सी ग्राइंडर होते हैं उनको हम अच्छे से बाहर से क्लीन नहीं कर पाते हैं और उनमें बहुत सारे पीले पीले दाग पड़ जाते हैं। तो इसको क्लीन करने के लिए आप कोई भी टूथपेस्ट ले लीजिए और एक स्क्रबर की हेल्प से इसे अच्छे से स्क्रब कर लीजिए। कोई आपको बहुत ज़्यादा हार्ड स्क्रबर नहीं लेना है, हार्ड ब्रश नहीं लेना है, आप एक स्पॉन्ज से भी इसको अच्छे से बाहर से क्लीन कर सकते हैं। एंड ग्राइंडर के ऊपर के हिस्से को क्लीन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिक्सी का जो जार होता है उसकी जो ग्रीस होती है वो यहाँ पे लगती रहती है और काफ़ी ब्लैक हो जाता है। तो यहाँ पे आप टूथब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से क्लीन कीजिए। जो आपके ये छोटे छोटे खाने बने हुए हैं आप इसको ईयरबड की हेल्प से भी अच्छे से क्लीन कर सकती हैं। सो आप देख सकते हैं गाइस कि मैंने यहाँ पे अच्छे से ब्रश से क्लीन कर लिया था पहले, then फिर स्पॉन्ज की हेल्प से साफ़ किया एंड लास्ट में माइक्रोफाइबर क्लोथ से मैंने पूरे मिक्सर ग्राइंडर को अच्छे से क्लीन कर दिया। तो आपने ग्राइंडर के हर एक पार्ट को अच्छे से क्लीन करना है, नीचे के पार्ट को एंड बीच के पार्ट को बिल्कुल भी क्लीन करना ना भूलिएगा। सो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मिक्सी है, ग्राइंडर है, वो कितने अच्छे से क्लीन हो चुकी है। तो इस टिप को आप भी ज़रूर अपनाएं। सो अगली टिप है फ्रेंड्स कि जब भी हम अपने तवे पे रोटी बनाते हैं तो वो जलने लग जाती है। सो इस चीज़ से बचने के लिए आपको क्या करना है, तवे पे थोड़ा सा नमक डालिए, थोड़ा सा विनेगर डालिए एंड थोड़ा सा आपको यहाँ पे लेना है डिश जेल।
Then फिर एक स्क्रबर की हेल्प से आपको इसको अच्छे से रब करना है, जैसे कि आप अपने बर्तनों को धोती हैं। तो इसे आप हफ्ते में एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इससे जो हमारी रोटी है जली जली बनती है, फुली फुली नहीं बनती है, तो ऐसा नहीं होगा। आपका तवा जो है वो एकदम क्लीन हो जाएगा और इसके ऊपर की जो एक्स्ट्रा परत होती है वो निकल जाएगी। तो आप देख सकते हैं इसे मैंने वॉश कर लिया है, इसके ऊपर की जितनी भी एक्स्ट्रा परत है वो निकल चुकी है। एंड इस रेमेडी को आप हफ्ते में एक बार ज़रूर ट्राई करिए। एंड नेक्स्ट टिप ये है कि जब भी हम अपने बर्तनों को, जार हैं या फिर डब्बे हैं, खाना बनाते टाइम जब भी यूज़ करते हैं तो बार बार हाथ लगने से वो गंदे हो जाते। तो आपको क्या करना है, जिन जिन को भी आपने यूज़ किया है उनको दिन में एक बार ज़रूर अच्छे से गीले कपड़े से क्लीन करना है। इससे आपका क्या होता है कि डब्बे, जार वगैरह अच्छे से क्लीन हो जाते हैं और आपका फ्यूचर में जो भी जार क्लीनिंग या डब्बे क्लीनिंग करने का जो टाइम है वो बच जाता है। तो अगर आप ऐसे ही दिन में एक बार इनको अच्छे से गीले कपड़े से क्लीन कर देंगी तो ये कभी भी गंदे और मैले नहीं होंगे। आप देख सकते हैं कि इससे आपके जो डब्बे हैं, जार्स हैं, वो हमेशा ऐसे ही क्लीन रहेंगे। सो गाइस, नेक्स्ट टिप्स ये है कि जो हमारे किचन के फ्लोर वगैरह होते हैं या फ्रिज वगैरह होते हैं उन्हें हम अक्सर पानी से ही साफ़ करते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक DIY cleaner. उसके लिए आपको चाहिए होगी एक ऐसी स्प्रे बॉटल और उसके लिए लेना है आपको 1 कप विनेगर एंड 1 कप सादा पानी, मतलब नॉर्मल वाटर जो है विनेगर में मिक्स करना है। ये काफ़ी अच्छा क्लीनर है, ये आपके फ्लोर को, वुड को, वार्डरोब को, सबको, फ्रिज को अच्छे से क्लीन कर देता है। एंड then आपको लेना है 1 या 2 चम्मच dish gel. So dish gel ही आपको लेना है, अगर नहीं है आपके पास तो आप वॉशिंग पाउडर भी ले सकते हैं, करीबन 1 चम्मच। Then आपको क्या करना है, इसको अच्छे से शेक करना है। एंड then जहाँ पे भी आपका काउंटर टॉप गंदा है या फूड पार्टिकल्स गिरे हुए हैं तो आपको क्या करना है, एक कपड़े से उसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। इससे आप अपने फ्रिज को भी क्लीन कर सकती हैं, टाइल्स को क्लीन कर सकती हैं, कैबिनेट्स को क्लीन कर सकती हैं। बहुत ही अच्छा क्लींजर है ये। सो नेक्स्ट टिप ये है फ्रेंड्स कि जब भी आपका किचन का काम हो जाए, खाना वगैरह बन जाए, उसके बाद अपनी किचन में झाड़ू ज़रूर लगाइए। कई बार हम प्याज वगैरह काटते हैं, कोई सब्जी वगैरह काटते हैं, छोटी छोटी चीज़ें जो होती है फ्लोर पे गिर ही जाती हैं। तो इससे क्या होगा कि हमारा जो फ्लोर है वो ऑलवेज क्लीन रहेगा। तो अगर हम किचन की गंदगी को टाइम टू टाइम क्लीन करते रहेंगे तो इससे हमारी जो गंदगी है किचन की वो बाहर रूम्स में भी नहीं जाएंगी। तो झाड़ू तो कम से कम आप 2 या 3 बार ज़रूर लगाएं एंड पोछा कम से कम 1 या 2 बार लगाएं, क्योंकि इससे क्या होता है कि जो पानी गिरा होता है या जो खाने के दाग होते हैं वो अच्छे से पोछे से हट जाते हैं एंड आपका जो किचन है वो हमेशा क्लीन रहेगा। सो ये जो 2 टिप्स हैं वो तो आप ज़रूर फॉलो कीजिए अपने किचन को ऑलवेज़ क्लीन रखने के लिए।
I hope guys कि आपको मेरे टिप्स ज़रूर पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मिलते हैं आपको ऐसी नई वीडियो के साथ नई व्लॉग में। Till then bye bye.